हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel career update by engineer में। मैं हूं रंजन राज और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक सवाल, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देख ही लिया होगा, ठीक है। वो सवाल हमारा क्या है कि क्या जो CTI का जो कोर्स होता है या जिसे हम लोग CTI CITS का भी कोर्स कहते हैं, क्या ये सिर्फ पाँच साल के लिए वैलिड रहता है? एक दो कमेंट्स मेरे पास आए तो इसका मतलब क्या है, छात्रों के मन में डाउट है। जिन लोगों ने इस बार CTI का एग्जाम दिया हुआ है, क्या है उनके मन में डाउट है कि ऐसा तो नहीं है भैया कि जो ये क्या कोर्स है सिर्फ पाँच साल के लिए वैलिड रहता है। तो इस पर हम लोग बात करेंगे। लेकिन उससे पहले जो आपका सबसे बड़ा सवाल आता है बार बार और रोज़ आप लोग पूछते हैं, कमेंट में भी पूछते हैं, मैसेज भी करते हैं कि रिजल्ट कब आएगा, ठीक है। तो देखिए, मैंने आपको पहले भी बताया था कि कोई निमी के कंप्यूटर में घुस के नहीं बैठा है, तो ये जब कोई ऑफिशियल अपडेट आएगी तभी पता चलेगा, ठीक है। नॉर्मली क्या होता था कि 10 दिन के अंदर, यानी कि जब भी आपका एंट्रेंस एग्जाम हुआ तो 10 दिन के अंदर आपका जो है रिजल्ट आ जाता था। तो 27 तारीख तक आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए था, लेकिन आज क्या हो गई, 30 तारीख, ठीक है। और 29 तारीख को, हाँ 29 तारीख को क्या किया था मैंने, निमी को मेल भी मेल भी किया था, जो आपकी निमी निमी की ऑफिशियल मेल है, ठीक है, Nimi online admission dot in की जब वेबसाइट पर आप जाएंगे तो आपको ऑफिशियल मेल मिलेगी और नंबर मिलेगा, ठीक है। तो नंबर तो कभी उठता ही नहीं है, रिप्लाई आता ही नहीं है। तो मैंने मेल किया, लेकिन वहाँ से भी 29 तारीख को ही मैंने मेल किया था, 29 सितंबर को, लेकिन वहाँ से भी कोई रिप्लाई नहीं आया कि आपका रिजल्ट कब तक आएगा। तो आपको क्या करना है, आपको एक से दो दिन वेट करना है अभी, ठीक है, क्योंकि उम्मीद करते हैं कि एक से दो दिन के अंदर रिजल्ट आ जाएगा। तो आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान मत होइए रिजल्ट के लिए, रिजल्ट तो आएगा ही यार, आप लोग क्यों परेशान हैं, ठीक है। तो रिजल्ट के लिए आप लोग परेशान मत होइए। अब हम लोग बात करते हैं कि क्या जो cits course क्या रहता है, सिर्फ पाँच साल तक वैलिड रहता है। क्योंकि पिछले साल सर्टिफिकेट में जब मिलने लगा cits का, तो वहाँ पे क्या लिखा रहता था कि दिस cits या this CTI course is only valid for five year, ठीक है। उसके आगे कुछ चीज़ें और लिखी रहती थी, वो क्या थी, for extending the validity of this course you also do a, यानी कि इस तरीके से you also do a short term course या शॉर्ट टर्म री स्किल कोर्स, ठीक है, ठीक है। तो इसका मतलब समझिए, मान लीजिए अभी 2020 चल रहा है, 2020 में आपने क्या किया, ठीक है, cits किया 2020 या 2021 जो भी आप समझिए। तो पाँच साल बाद क्या रहेगा, पाँच साल, जैसे मान लीजिए आप किसी कॉलेज में टीचर हो गए, चाहे वो प्राइवेट हो गवर्नमेंट हो, तो जब हमारी टेक्नोलॉजी का क्षेत्र है, यानी कि इंजीनियरिंग का कैसा क्षेत्र है, टेक्नोलॉजी का क्षेत्र है, तो यहाँ पर कुछ ना कुछ नई टेक्नोलॉजी आती रहती है, ठीक है। पाँच साल में कोई नया मशीन आ गया, कोई नया टेक्नोलॉजी आ गई, तो क्या आपको उसका ज्ञान रहेगा?
हो भी सकता है, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि कोई नया मशीन आया, कोई नया टेक्नोलॉजी आया, आपको क्या रहे उसका ज्ञान नहीं रहे। तो आप तो भैया वही पढ़ाएंगे छात्रों को जो आपने क्या किया है, पाँच साल पहले पढ़ा हुआ है, लेकिन उनको वो भी चाहिए जो आपने पढ़ा रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ जो नई टेक्नोलॉजी इनोवेट हो रही है, जनरेट हो रही है पूरे विश्व में या दुनिया में नई मशीनें आ रही हैं, उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए, तभी तो आप नए छात्रों को उसके बारे में बता पाएंगे। तो वही काम आपको करना है। जैसे आपने cits पास किया 2020 से 2021 में, तो पाँच साल बाद आपको क्या करना पड़ेगा, एक शॉर्ट टर्म कोर्स करना पड़ेगा, ठीक है, एक शॉर्ट टर्म कोर्स फिर से करना पड़ेगा, जिसकी ड्यूरेशन क्या हो सकती है, पंद्रह से तीस दिन तक हो सकती है, ठीक है। तो इस पंद्रह से तीस दिनों में जो आप शॉर्ट टर्म कोर्स करेंगे, जो नई टेक्नोलॉजी पाँच साल में आई हुई है, जब आपने cits करने के बाद उस नई टेक्नोलॉजी से आपको अवगत कराया जाएगा। और उसके बाद जो आपका ये cits course रहेगा, इसकी जो VALIDITY है ये पाँच साल के लिए फिर से बढ़ा दी जाएगी। तो ये जो आप लोगों के मन में डाउट है कि क्या सिर्फ पाँच साल तक वैलिड रहेगा, तो जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। बस क्या करना रहेगा आपको, पंद्रह से बीस दिन, तीस दिन, कुछ भी इसका ड्यूरेशन हो सकता है, उतने दिन का आपको कोर्स करना रहेगा। और फिर जो आपका cits course की जो सर्टिफिकेट की वैल्यू है वो पाँच साल के लिए क्या हो जाएगी, एक्सटेंड हो जाएगी। तो क्या है, एक सही इनिशिएटिव है, ताकि आप दस साल पंद्रह साल बाद भी अगर किसी भी बच्चे को पढ़ाएं, अगर आप टीचर रहें तो आप क्या रहें, नई टेक्नोलॉजी से रूबरू रहें, नई नई चीज़ों से क्या रहें, रूबरू रहें और वही स्टूडेंट को बताएं, ठीक है। तो मेरा मेन पर्पज़ यही था, जो आपके मन में सवाल था कि क्या पाँच साल तक वैलिड रहता है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। इसकी VALIDITY जब तक मतलब आपकी उम्र रहेगी, यानी कि अप्लाई करने की टीचर के लिए, तब तक इसकी VALIDITY रहेगी। तो कोई टेंशन नहीं, आप लोग cits अगर करना चाहते हैं तो करिए। बस आपको पाँच साल बाद एक थोड़ा सा ये छोटा सा शॉर्ट टर्म कोर्स करना पड़ेगा, जिससे इसकी VALIDITY क्या हो जाएगी, फिर से पाँच साल के लिए बढ़ जाएगी। और रिजल्ट के लिए मैंने आपको पहले ही बताया, परेशान मत होइए। आज तीस सितंबर को मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, उनतीस सितंबर को मैंने मेल भी किया था, लेकिन वहाँ से कोई रिप्लाई नहीं आया। उम्मीद है कि एक से दो दिन के अंदर आपका रिजल्ट आ जाएगा, तो बिल्कुल भी परेशान मत होइए। साथ ही CTI से जुड़ी आगे की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी आगे मैं अपडेट दूं CTI के बारे में वो आपको सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, नए अपडेट के साथ। तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।